अगर आपकी हसरतों में बकरी भी शामिल है तो आप उसे दिल में मत पालिए, आप उसे जमीन पे उतारिए, उसके लिए शेड बनाइए, bakripalan शुरू कीजिए। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं पवन कुमार सिंह और आप देख रहे हैं BiharStory Media के dhandha paani vlog। और इस वक्त मैं हूं उत्तर प्रदेश में। आ, उत्तर प्रदेश में बनारसी में हूं और अक्सर आप पहले जो हमारे व्यूअर्स जो अक्सर देखते आए होंगे वीडियो हमारे, तो उसमें अक्सर मैं दिखाता हूं कि पटना में sudhir sir जो हैं पाँच दिन की bakripalan के ऊपर प्रशिक्षण देते हैं। उस प्रशिक्षण कार्यक्रम में आ, देश के कोने-कोने से छात्र आते हैं और वहां छात्रों से भी आपका परिचय कराता हूं, लेकिन कहानी कुछ आगे बढ़नी चाहिए। उन छात्रों की कहानी जो है वहां से आने के बाद शुरू होती है। तो ऐसे ही एक छात्र हैं जो कभी आ, sudhir sir से ट्रेनिंग लिए थे और आज उन्हीं के बकरी फार्म को विजिट करने के लिए हम आए हैं उत्तर प्रदेश बनारसी में। और ये है वो विद्यार्थी जिनसे पहले भी मैं मिल चुका हूँ, एम के GOAT FARM पे सोनू जी के।
जी, जी। जी सर।
और sudhir sir का अभिनंदन फिर से कि आप आज अपने विद्यार्थी के यहाँ आए हैं, तो बहुत बहुत आपका स्वागत है सर।
आपका भी स्वागत है हमारे स्टूडेंट के फार्म पर।
जी।
और हमारा ये बहुत ही प्यारा स्टूडेंट रहा है, ट्रेनिंग के दरमियान काफ़ी उसको डांट भी पड़ता था प्यार पूर्वक।
अच्छा। जी।
तो इसके वादा किया था कहीं फार्म पर आएंगे जरूर तुम्हारे, तो आज आए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। और स्टोरी कनेक्ट भी होनी चाहिए। आ, हम लोग की कहानी वहां पे आके रुक जाती है तो दर्शकों को भी अच्छा लगेगा कि भाई आखिर उसके बाद क्या, ट्रेनिंग ले लिया तो उसके बाद क्या, तो आज ट्रेनिंग ले लिया तो उसके बाद क्या, उसी कहानी का ये एपिसोड है कि उसके बाद देखिए, उसके बाद ये जो पीछे आप देख रहे हैं, इनके पास अभी कितनी बकरियां हैं?
हमारे पास अभी 16 बकरियां, बकरे और बकरियां दोनों मिलाकर 16 हैं सर।
दोनों मिला के सोलह हैं।
जी।
और किस किस ब्रीड का अभी bakripalan आप कर रहे हैं?
अभी तो हमारे पास सर अ, ये एक तोतापरी है, 2 देसी हैं, 2-4 देसी हैं सर।
हम्म, हम्म,
अभी अ, ट्रेनिंग लेकर के आए हैं, अभी सेट बनवाना है सर, ठंडी की वजह से सेट नहीं बनवा पाए हैं।
हम्म, हम्म।
ठंडी ख़त्म जैसे ही ख़त्म होगा तो सेट बनवाएंगे, उसके बाद बकरियां लेंगे।
अच्छा।
सर से आग्रह करेंगे सर हमको बकरियां दिलवाएं।
अरे बाप रे बाप, ये बात
<laughs>
सर हाथ जोड़ के निवेदन करते हैं कि बकरी के लिए हमसे फोन मत कीजिए।
कितना
<laughs> गाड़ी में भी जो है सर जो है बकरी के लिए फोन आते रहता है कि सर बकरी खरीदवा दीजिए। तो सर क्या अपने छात्रों को तो कम से कम मदद कर दीजिए।
देखिए, पूछिए लोग क्या हम बोलते हैं कि कोशिश करो अपने से खरीदो, जब ना खरीद पाओगे तो जो मेरा स्टूडेंट का कोई फार्म है आसपास में, वहाँ का हम एड्रेस देंगे, वहाँ जाकर खरीद सकते हो, लेकिन हम खरीदी से दूर रहेंगे।
हम्म, हम्म। हाँ, ये भी सहयोग बहुत बड़ा है, आप वहां से भी जाके
हाँ, इस इस
इतना
ले सकते हैं।
लोकेशन में भी हमारा और बहुत सारा स्टूडेंट है जो अच्छा फार्मिंग कर रहे हैं।
जी।
यदि इनको लेना होगा तो जाकर मेरे स्टूडेंट के यहाँ से ले लो।
हम्म,
और जाहिर सी बात है, हम तो हमेशा अपना स्टूडेंट का भलाई सोचेंगे। यदि वहाँ से जाकर खरीदेंगे तो आपस में कोई पर्सनल भावना रहेगा, फिर इनका भी चलेगा, फिर कोई बगल में खोलेगा जाओ वहाँ से ले लो, यही कर देते हैं और कुछ नहीं करते इसके अलावा।
हम्म, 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 हम्म। सही बात है।
इतना सहयोग सर बहुत है।
एक स्टूडेंट के लिए एक टीचर का इतना सहयोग बहुत होता है सर।
अच्छा।
जैसे कहावत है ना सर, डूबते को तिनके का सहारा, तो वही कहानी है सर हमारे साथ भी।
हम्म। अच्छा। जी जी।
स्टार्टिंग में सर हम कर रहे थे तो काफ़ी सारी बकरियों का हमारी मोर्टेलिटी हुआ।
हम्म। हम्म।
जैसे 5-6 बक अगर नहीं मोर्टेलिटी हुआ होता तो सर हमारे फार्म पे आज 35-40 बकरियाँ होती लगभग।
हम्म। अच्छा।
क्योंकि जो भी जिसकी भी मोर्टेलिटी हुई सर वो प्रेग्नेंट बकरियाँ थी।
अच्छा, यानी कि धक्का लगा तब आप गए ट्रेनिंग में।
वो नहीं हम सर पहले से ही कह रहे थे घर वालों से कि सर ट्रेनिंग करना है, ट्रेनिंग करना है।
देखिए किसी का फोन बज रहा है लगातार, या तो उनको बोल दीजिए कि थोड़ी देर बाद फोन करें, नहीं तो साइलेंट पे डाल दीजिए। तो सैयद जी, ये जो स्टार्टअप है कब शुरू हुआ?
सर ये लगभग डेढ़ साल पहले मैंने शुरू किया था सर।
हम्म हम्म।
स्टार्टिंग में सबसे पहले शुरू किया था जो इधर रोड पे अ, राजस्थान से बक खस्सी आते हैं सर, उससे लेकर के उससे शुरू किया था।
हम्म हम्म। हम्म।
तो शुरू करने से पहले ही मैं बोल रहा था कि सर ट्रेनिंग ले लिया जाए।
हम्म।
तो ट्रेनिंग नहीं घर वाले मारे बोलते थे कि सब लोग ऐसे ही कर रहे हैं, सर तुम्हारा भी होगा कोई दिक्कत नहीं है। तो हम कहे ठीक है चलिए। ट्रेनिंग करने के लिए काफ़ी काफ़ी कन्विंस किए, आखिरकार घर वाले माने कि जाओ ठीक है ट्रेनिंग करो।
जी। अच्छा। यहाँ से फिर गए बनारस से पटना।
जी, सर का नंबर लिए, सर के यहाँ एक बार और ट्रेनिंग के लिए मैं बुक किया था, लेकिन उस समय मेरा कहीं जाना हुआ तो नहीं आ पाया ट्रेनिंग पे।
हम्म। हम्म। अच्छा, फिर दूसरी बार वाले में आप एडजस्ट हुए।
फिर दोबारा सर के यहाँ गए।
अच्छा, तो एक बात बताइए कि जब आप ट्रेनिंग से लौटे तो सुधीर सर की कौन सी शिक्षा सबसे ज्यादा काम में आई, कौन कौन सी बातें हैं जरा सा ये बता दे कि अगर ये ना रहते तो उसमें आपको बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता।
जैसे सर ट्रेनिंग के समय अ, हमें ये पता चला कि हमारे फार्म में हमको बकरी पालन करने में सबसे पहले ये पता चला कि हमा हमसे क्या-क्या गलतियाँ हो रही हैं।
हम्म।
फिर उसके बाद वहाँ से सर से ट्रेनिंग लेकर के आए, उन सारी गलतियों को सुधारे हम।
हम्म। एक आध गलती जैसे जो आपने की हो।
फिर जैसे सर बकरियाँ लेने में गलती, उसका ब्रीड पहचानने उसकी क्वालिटी पहचानने में गलती, गलत टाइम पर क्रॉस वो इनब्रीडिंग करवाने पे स करवाने की गलती, जिसकी वजह से सर हमारी ये वाइट वाली बकरी है, इनब्रीडिंग की वजह से सर इसका बच्चा पहले दे दी थी तो मर गया।
अच्छा। अच्छा। हम्म। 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 अच्छा।
दो गलतियाँ हुई सर, बकरों को अच्छे से रख रखाव नहीं कर पाते थे जानकारी न होने की वजह से सर।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
काफ़ी गलतियाँ हैं।
खान पान में भी कुछ हेल्प हुआ?
हाँ, खान-पान में भी बहुत सारी गलतियाँ हैं सर। खान-पान में हमको पता नहीं था कैसे खिलाना है। सर से आ सर से सीख के आए, फिर हमको अच्छे से कर रहे जैसे सर बताए उस तरीके से कर रहे हैं। काफ़ी हमारी बकरियों में सुधार आया है पहले से।
हम्म।
जी।
अरे वाह, क्या बात है। तो भाई ये होता है, सही बात है कि मैं भी आ, ये हमेशा दिखाने की बताने की कोशिश करता हूँ कि वाकई ये थोड़ी दूसरी तरह की बिजनेस है। ए, वो आप बार बार जो आ, देखते हैं रोड के किनारे और जो चार पांच पुश्त से लोग दो चार बकरी रख के पालते आ रहे हैं, वो जमाना नहीं है। अब बात आ गई है कमर्शियल फार्मिंग की, कमर्शियल गोट फार्मिंग की।
जी। जी।
तो उसमें तो भाई सही जानकारी आपके पास होनी चाहिए, और जब तक आप प्रशिक्षण लेंगे नहीं और तब तक ये होगा नहीं।
होनी चाहिए सर। बिना प्रशिक्षण के सर बकरी पालन में ना ही आए तो अच्छा है।
जी। चलिए, ये एक मैसेज आपका दर्शकों तक जरूर जाएगा। और ये बड़ा वाला जो ब्रीडर तोतापरी का है सर,
नहीं, तोतापुर इसको नहीं बोलेंगे, सो क्रॉसिंग ब्रीड बोलेंगे, भले ही अच्छा।
तो क्रॉस ब्रीडिंग। ये कितना ब्रीडर आपका कहाँ से खरीदे, कितना वजन रहा?
सर ये ब्रीडर हमने खरीदा था सर, यहीं रोड से जा रही थी गाड़ियाँ, उसी से खरीदे थे सर।
हाँ।
उस समय लिए थे तो सौ सत्रह अट्ठारह किलो का था।
अच्छा। हम्म।
अभी अभी देखिए सर आपके सामने है।
बाप रे, तो बहुत वेट होगा अभी। कितना मन वजन होगा इसका?
वजन तो कभी किए नहीं है सर, लगभग लगभग साठ के आसपास होना चाहिए।
सत्तर के आसपास होगा, क्योंकि बार बार मैं देखता हूँ इस तरह के जो
जी सर।
देखिए, आप जो ब्रीड पूछ रहे हैं, ब्रीड से हमको कोई मतलब नहीं है।
वेट होते हैं। जी। हाँ जी।
अच्छा यदि बकरा है,
जी सर आइए जरा।
इसका रिजल्ट भी है
अच्छा हाइट है,
हाँ।
सर।
अच्छा हाइट है, अच्छा ग्रोथ है, तो हमको बस उससे मतलब है।
जी।
क्योंकि हम जहाँ पर फार्मिंग कर रहे हैं बिहार यूपी सेक्टर में, यहाँ पर मीट का मार्केट है, तो अक्सर लोग ब्रीड, हमको ब्रीड से क्या मतलब है, जिससे हमको अच्छा रिजल्ट मिल गया, यानी कि अच्छा ग्रोथ मिल गया, मीट का प्रोडक्शन अच्छा हो गया, हमारे लिए वही अच्छा है।
हम्म हम्म। जी। हम्म। जी।
ब्रीड मायने नाम मायने नहीं रखता है।
हम्म। तो आपका bakripalan का क्या पर्पस है सर?
सर हमारा bakripalan का मेन पर्पज है, इधर हम लोग का मार्केट जो है सर, इधर वो मार्केट शौकीनी वाला मार्केट उतना है नहीं सर।
अच्छा।
एक दो लोग सौ में से एक दो लोग शौकीन वाले मिल जाते हैं।
हम्म हम्म।
इधर सर मीट का मार्केट है, मीट का, दूध का भी उतना मार्केट है नहीं इधर, तो मीट पर्पज ही है सर इधर।
हम्म। मीट का सबसे बड़ा सेलिंग होली और बकरीद, तो दोनों में आप अपना माल सप्लाई करेंगे, यही टारगेट है आप।
बकरीद पर सर। जी सर। <laughs> जी जी बिल्कुल सर, टारगेट तो यही है सर।
कुर्बानी के लिए भी कुछ बकरे तैयार कर रहे हैं?
अभी सर इस बार जो बकरे तैयार हो रहे हैं सर, कुर्बानी के लिए तैयार हो रहे हैं।
जी। हाँ।
अभी तो काफ़ी बदलाव आ रहा है इंसा आगे देखिए सर, खिलाएंगे सर से ट्रेनिंग लेकर के आए, जानकारी हुई है, बकरा इतना अच्छे अच्छे बकरे तैयार हो जाएंगे।
जी। वाह क्या बात है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है अभी आ, ये खाना खिला रहे हैं और इस पार इस पार भी एक बाड़ा है, कुछ इधर बकरियां हैं, कुछ इधर रखा है इन्होंने, तो यहाँ पर भी जो है और लगता है कि इनका भी भोजन का टाइम हो गया। और देखिए ये क्या खिला रहे हैं, ये क्या है सर?
सर ये जैसे हमें बताया गया था, ये पैराकुट्टी और जी सर, क्योंकि पैराकुट्टी में जी जी पैराकुट्टी जो
हम्म। अच्छा, पैराकुट्टी वही क्लास में ही बताया गया। अच्छा, पैराकुट्टी। अच्छा, sudhir sir तो हैं ही। सर पैराकुट्टी का निवेदन तो लगता है अर्जी आपके पास बहुत पहले से गया था, उस पर एक वीडियो आज हम आपसे आग्रह करेंगे कि पैराकुट्टी कैसे तैयार करें और क्या करें, उसके बारे में डिटेल्स बात करेंगे, क्योंकि इसकी डिमांड बहुत है, खास करके वैसे एरिया में जहां पुआल की अधिकता है।
बहुत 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 पैराकुट्टी लोग। चलिए ठीक है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, बहुत बहुत तो पुआल का दिखता है जहाँ दल, देखिए सबसे अच्छा भोजन दलहनी भूसा होता है, लेकिन जहाँ दलहनी भूसा नहीं है उसका ये एक विकल्प है, क्योंकि हर एक जगह दलहनी भूसा नहीं मिलता है, तो हाँ हम लोग bakripalan पुआल के कुट्टी के माध्यम से कर लेते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। विकल्प है। जी जी, बहुत बढ़िया। और सैयद जी, bakripalan के अलावा भी आप बिजनेस करते हैं सुना है, क्या चीज का बिजनेस है?
जी सर। जी सर हमारा दोना और पत्तल का मशीन लगा है।
पेपर प्लेट उद्योग। अरे वाह, वो कब शुरू हुआ?
जी, पेपर प्लेट उद्योग। तीन चार महीने हो गए सर।
फैक्ट्री डाली है?
जी।
अच्छा, कौन सी, कितनी मशीनें?
दो मशीनें हैं अभी सर।
अच्छा, क्या क्या बनाते हैं?
अभी जो नॉर्मल थाली आती है, नॉर्मल थाली जी, और जो दोना वगैरह है बड़ा सात इंची आठ इंची।
जो पेपर प्लेट वाली। कटोरी गांव देहात में जो भोज भात में चलते हैं।
हाँ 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 जी सर।
अरे वाह क्या बात।
सैयद जी जैसे कि कोई खस्सी खरीदने आए तो आप तो यहाँ सेल कर दीजिएगा।
हम्म।
उसी तरह आपके प्लेट वाला जहाँ पर कारखाना है, फैक्ट्री जिसको आप बोल रहे हैं, यदि कोई डायरेक्ट कस्टमर आपके फैक्ट्री खरीदने आता है तो उसको आप सेल कर।
बिल्कुल सर बिल्कुल।
क्या कि उसको तो और सस्ता ही पड़ेगा।
जी बिल्कुल सस्ता पड़ेगा सर। अगर वो हमारे यहाँ आते हैं तो हम और सस्ता देंगे, थोड़ा मार्केट से कम देंगे रेट।
अरे वाह, अरे वाह क्या बात है। तो भाई सैयद जी का bakri palan तो है ही, साथ में पेपर प्लेट उद्योग भी है। तो आसपास के इलाकों में जिन भाइयों लोगों को दोना पत्तल थाली की जरूरत है तो डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर से मिलिए। दुकानों में काफी महंगे मिलते हैं, लेकिन जब आप फैक्ट्री से उठाएंगे तो काफी सस्ते रेट में आपको मिल जाएगी।
इनका इनका मोबाइल नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिनको पेपर प्लेट लेना होगा डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं इनसे।
जी।
<laughs>
खाना अभी कितने टाइम देते हैं सर ये?
दो टाइम देते हैं सर।
हाँ।
जैसे बकरियों को इन, इनका छोटा है जो फीड डालने के लिए छोटा है तो इनको दो तीन बार में डालते हैं। उनका बड़ा है तो उनका एक बार में ही डाल देते हैं। वो अपना तीन दो ढाई तीन घंटे में अपना आराम से खाते हैं।
और फीड कंटेनर जो है फिर से एक बार दिखा रहा हूं, देख लीजिए भाई, एकदम देहाती जुगाड़ वाला। मतलब सुधीर सर की शिक्षा दीक्षा हर जगह देखने को मिलती है कि बिना किसी खर्च के <laughs> कैसे आप कॉस्टिंग को लो कर सकते हैं। और देखिए कहीं भी लोहे का इस्तेमाल नहीं है, सिर्फ बांस का इस्तेमाल है। और इसमें कहीं ना कहीं ये डाल दिया है वो ट्रांसपेरेंट जो शेड वाली मटेरियल है, उसी में आपने हाँ आराम से चाव से, इसमें फस्ती वस्ती नहीं है ना, और फीड बर्बाद भी नहीं होता है।
जी प्लास्टिक का आता है जो वही आराम से बढ़िया से फंसती वस्ती नहीं है हम नहीं ज़्यादा फीड बर्बाद भी नहीं होता है सर। इसमें ये बांस की ये लगाए हैं तो लड़ने में लड़ती नहीं है सब।
जी। अच्छा, ये घर का पिछवाड़ा हुआ ना?
हाँ जी सर, घर के पीछे का है।
हाँ, देहात में जैसे कि घरों में क्या होता था कि आगे वाले पार्ट को हम लोग आंगन और दुआरा और दलान कह सकते हैं, और पीछे वाला जो पार्ट है ये एक तरह से किरवानी बोला जाता था पहले। तो ये घर का पीछे वाला हिस्सा है जो कि यहाँ पर टॉयलेट वगैरह भी देख सकते हैं, यहाँ पर एक है और इसी तरह का एक स्पेस है। ये सैयद हमको लगता है कितने जगह होगी ये, डेढ़ कट्टे के आसपास में होगी या दो कट्ठा?
जी सर, डेढ़ कट्ठे के आसपास में है।
डेढ़ कट्टे है ना, तो बहुत अच्छा है। और वो बिल्कुल साधारण सा अभी शेड तो नहीं डाला है इन्होंने, ये बाउंड्री आपने खाली कर रखी।
ये दिन में रखने के लिए हमारा यहाँ पे है और रात में वो हमारा दूसरा घर है सर, वहाँ पे उनका सेट बनाया हुआ है रात में रखने के लिए।
हाँ। अच्छा, घर में ही। अच्छा, टेम्पररी शेड है वो।
हाँ अभी तो टेम्परेरी है, मतलब कि ठीक है, सही है।
हाँ, टेम्पररी, ठीक है। चलिए, एक स्टार्टअप आपने डाल दिया।
जी सर, अभी दी
हाँ, एक स्टार्टअप आपने डाल दिया है इन्होंने। अभी तो जस्ट अभी इनका पेड़ थोड़ा छोटा है, लेकिन आशा करते हैं कि ऐसे ही करके, और शायद उम्र भी आपकी बहुत कम है, कितनी उम्र है?
पच्चीस छब्बीस साल है लगभग।
मतलब 25 साल की उम्र में सोच लीजिए कि पेपर प्लेट के बिजनेस के साथ साथ ये एक bakri palan का भी ये उद्योग खोल चुके हैं। और शानदार, बहुत अच्छा लगता है ये देख करके। और special thanks to Sudhir sir कि सुधीर सर की वजह से आज ऐसे युवा जो हैं देश में जो बेरोजगारी के मार झेलते हैं, उनको कम से कम एक सही राह, सही दिशा और अच्छे जो एक बिजनेस करने की जो एक ट्रेनिंग है वो सुधीर सर देते हैं। सर इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।
आपका भी धन्यवाद। ट्रेनिंग का लोगों को जागरूक करते हैं कि आओ भाई यदि अच्छा करना है तो हम तो बोलते हैं कि, कि कोई भी अनुभवी से संपर्क में रहिए, लेकिन लोग हमारे ऊपर फेथ करते हैं, हमारे पास आते हैं तो हम लोगों को सिखाते हैं। प्रत्येक महीना पटना में दो बैच मेरा चलता है, इस तरह से लोगों को जागरूक करते रहते हैं।
जी जी बिल्कुल। और चलिए बहुत बहुत शुक्रिया सैयद जी। और सैयद जी से हम नेक्स्ट एपिसोड में, सैयद जी अभी जो खिला रहे थे पारा कुट्टी कैसे तैयार करें, वैसे जिनके यहाँ दलहनी जो है भूसा नहीं मिलता है, दलहनी फीड नहीं मिलता है, तो वो पारा कुट्टी तैयार करके आराम से बकरियों को फीड कर सकते हैं। नेक्स्ट एपिसोड को वॉच कर लीजिएगा। उसके पहले आज नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि वो वीडियो आए तो आपको नोटिफाई हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।